वैसे खैर एफएम ने आई थिंक पिछले हफ्ते बात कही थी कि बैंकों को थोड़ा सा इनोवेटिव होना पड़ेगा, हाँ। और वो बात बिल्कुल सही भी है, थोड़ा इनोवेटिव आपको होना पड़ेगा, लेजीनेस से काम नहीं चलेगा और किसी को ब्लेम करने से काम नहीं चलेगा। खैर एनीवे, अब एक काम करते हैं, आज के क्यूज़ पर आते हैं। आज के क्यूज़ अब क्या कहें आशीष, अब क्यूज़ ढूंढना थोड़ा मुश्किल हो जाएंगे, बिग स्टॉक्स भी ढूंढना थोड़ा मुश्किल हो जाएंगे। अर्निंग सीजन खत्म हो चुका है। अच्छा, मैं वीकेंड पे अर्निंग सीजन जो खत्म हुआ उसकी रिपोर्ट्स पढ़ रहा था, दो तीन रिपोर्ट्स थोड़ी सी नेगेटिव थी, लेकिन ज़्यादातर जो रिपोर्ट्स थी वो कह रहे थे कि जो अर्निंग्स हैं वो अच्छी रही और जो ईपीएस पे ड्रैग आया वो ऑयल मार्केटिंग कंपनियों की वजह से आया। तो अदरवाइज़ जो अर्निंग सीजन था वो एकदम ठीक ठाक था, उसमें कोई खास दिक्कत थी नहीं। मार्केट की नज़र अब कहाँ रहेगी? एक तो जैक्सन होल सिंपोजियम जो इस हफ्ते होने वाला है और उसमें जो यूएस फेड बोलने वाला है, यूएस फेड की बैठक नहीं है, जैक्सन होल है बेसिकली, वो 22 से 24 अगस्त के बीच में होता है और उसके बाद फ्राइडे को जेरोमी पावेल साहब अपना भाषण देते हैं। वो मार्केट मूविंग होता है और मार्केट कुछ हद तक शायद ये प्राइसिंग करने की कोशिश कर रहा है कि कोई ना कोई रेट कट का इंडिकेशन शायद इस बार आ जाए। और एक चीज़ जो बेकार में पहले बात बन गई थी कि शायद मिड पॉलिसी रेट कट आ जाए, उसकी ज़रूरत होती नहीं है, जैसे मार्केट अपने आप स्टेबल हो गया, तो ये सब चीज़ें पैनिक होता है कभी-कभी, लेकिन मार्केट स्टेबल हो जाता है उसके बाद। घरेलू फ्रंट पर लेकिन रिटेल और एचएनआई का जो इन्वेस्टमेंट है वो रिकॉर्ड हाई पे कंटिन्यू कर रहा है और पिछले हफ्ते भी जो मार्केट गिरा उसमें अगर आप आंकड़े देखेंगे तो रोज़ एच एन आईज रिटेल रोज़ बाइंग की है उन्होंने। तो ये फिर आपको बता रहा है कि मार्केट में इस समय अच्छी खासी रिटेल का पार्टिसिपेशन है। लेकिन मैं एक चीज़ यहाँ पर एक व्यू ले रहा हूँ कि यहाँ पर अब मार्केट में आप प्योरली मोमेंटम ना चेज करें। पिछले दो तीन साल से मार्केट मोमेंटम मार्केट थी, जो चल रहा था वही चल रहा था। अब कुछ साइन मिलने शुरू हुए हैं कि मार्केट में पैसा मोमेंटम स्टॉक से निकलकर वैल्यू स्टॉक्स में जा रहा है और मोमेंटम स्टॉक्स में भी ऐसे स्टॉक्स जो बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव हो गए हैं, वहाँ से हाई वैल्यू स्टॉक्स जो हैं, हाई वैल्यू से मेरा मतलब है high valuation stocks, high value stocks से आ, में करेक्शन आनी शुरू होगी। कुछ एग्जांपल दे रहा हूँ मैं आपके। निफ्टी हाई से सिर्फ दो परसेंट नीचे, लेकिन बहुत लोग कहेंगे कि मेरा पोर्टफोलियो काफ़ी गिरा है, उसका कारण है ये। अब देखिए आपकी कुछ स्टॉक्स देखिए आशीष, एमटा टेक 41 परसेंट गिर चुका है, इरकॉन 24 परसेंट, मतलब चौबीस परसेंट वन फोर्थ हो गया, लिटरली वन फोर्थ गिर गया मतलब वहाँ से। इरिडा, हैल, मझगांव डॉक, पीएफसी, ये सिर्फ कुछ नाम लिए मैंने जिनमें आपने बहुत पैसा बनाया है। मतलब अगर आप इनका दो साल का चार्ट देखेंगे तो आपको कोई करेक्शन दिखाई भी नहीं देगी, ठीक। लेकिन इशू क्या है कि मार्केट ने आपको एक हिंट देना शुरू किया, सटल से हिंट देना शुरू किया है कि बाय एट एनी प्राइस नहीं चलेगा। अब इन स्टॉक्स में करेक्शन है और शायद कुछ टाइम के लिए रेलवे, डिफेंस, बाकी के जो high value P P S U stocks हैं शायद थोड़ा सा अंडर परफॉर्म करें। उसकी जगह चलने क्या शुरू हुए हैं आपके ऑयल मार्केटिंग कंपनीज वाले स्टॉक्स, आपके ओ एन जी सी और ऑयल इंडिया टाइप के स्टॉक्स, वो चलने शुरू हुए हैं जहाँ पर वैल्यूएशन कंफर्ट है। तो वो एक चीज़ है कि आप वहाँ पर फोकस कर सकते हैं। और एक चीज़, थोड़ा सा मैं वीकेंड पे थोड़ा एक थोड़ा सा कॉन्फ्रेंस तो नहीं कहूँगा, एक छोटा सा एक इवेंट था उसमें गया था। लोगों की एक्सपेक्टेशंस बहुत बढ़ गई हैं। किसी ने पूछा कि क्या मुझे पंद्रह परसेंट रिटर्न मिल जाएगा, तो मैंने बोला साल का ना, बोले नहीं महीने का। हम्म। मैंने कहा नहीं महीने का पंद्रह परसेंट रिटर्न तो फिर मतलब आप गलत जगह पे, मतलब मुझसे मत पूछिए, फिर वो तो मैं नहीं बता सकता आपको, क्योंकि चार साल का कैगर इस तरीके से रहा है, लोगों ने इतना पैसा बनाया है कोविड के बाद से जो बुल मार्केट शुरू हुई है, अगर आप उसी एक्सपेक्टेशन से अपने पोर्टफोलियो में रहेंगे कि मेरा उसी हिसाब से रहेगा तो नहीं, वो नहीं होगा। हाँ, एक चीज़ मैं कह सकता हूँ, दस से बारह परसेंट का कैगर आप मतलब कंपाउंडेड ग्रोथ आप मान के चलें, मार्केट देगा अगर आप अच्छे शेयरों में इन्वेस्टेड रहें थ्रू थिक एंड थिन, जो बाकी सारी एसेट क्लासेस को फिर भी आउट परफॉर्म करेगा। और मैं तो हमेशा एक चीज़ बोलता हूँ, जब भी आप स्टॉक मार्केट में आए आपका एम होना चाहिए कि फिक्स्ड डिपॉजिट में जो आपको मिल रहा है उसका डबल हो जाए, वो मोर देन इनफ है। उससे डबल रिटर्न अगर आपको मिल जाए वो मोर देन इनफ है। और डबल रिटर्न भी अगर आप कंसिस्टेंटली बनाएंगे तो कैगर जो है मतलब पाँच छः साल में वो रिटर्न जो है वो डबल नहीं रहता, फिर वो एट टाइम्स टेन टाइम्स हो जाता है कंपेयर टू फिक्स्ड डिपॉजिट। तो उस पर बने रहें। और बाकी खैर ट्रेडिंग में तो आपको स्क्रीन को रिस्पेक्ट करना ही है। एक व्यू ये बनाए कि अब हम जा रहे हैं ऑल टाइम हाई की तरफ, देखते हैं आज मार्केट किस तरीके से रिएक्ट करता है।
बहुत बढ़िया, ये है मोटा मोटी जामा इस समय भारतीय बाजार का। <clears throat> आज के स्पेसिफिक अप्रोच पे उतरेंगे, उससे पहले जरा ग्लोबल मूड समझ लिया जाए। भाई मंडे का दिन है, फेस्टिविटीज के बीच गिफ्ट निफ्टी कह रहा है हरे में ही शुरुआत होगी। फ्राइडे का वो बढ़िया सेशन, उसके ऊपर और पिछहत्तर पॉइंट गैप की तैयारी, एक तिहाई फीसदी मजबूत। हाँ, एशिया हालांकि इस समय मिला जुला कामकाज है। कई सारे एशियाई बाजार, ये देखिए पहली प्लेट ही लाल में है, फ्लिप होगी तो कुछ एशियन मार्केट्स हरे में नजर आएंगे। लाल और हरे के बीच में एशिया झूलता हुआ है इस समय। हालांकि यूएस से कोई कंप्लेंट नहीं है, ओवर द वीकेंड जो हैंडओवर आया। फ्राइडे को तीनों बेंचमार्क्स एक चौथाई फीसदी मजबूत थे। पूरे हफ्ते बहुत अच्छी तेजी बनी है, ना सिर्फ फ्राइडे को। और आज सुबह के लिए जो गिफ्ट निफ्टी जो वहां के फ्यूचर्स हैं वो भी मजबूती के साथ ही ट्रेड करते हुए आपको नजर आएंगे। ये देखिए एक चौथाई फीसदी और उछाल के साथ फ्यूचर्स ट्रेड कर रहे हैं। तो यूएस ने तो मूड सेट कर रखा है, थोड़ा एशिया कंफ्यूज कर रहा है, तो ऐसे में समझ लेते हैं दरअसल हैंडओवर और ग्लोब की तस्वीर सुबह के लिए है कैसी। नीरज जी गुड मॉर्निंग, कैसा मूड?
आज मूड एकदम बढ़िया है। जैसे फ्राइडे को बढ़िया सेशन था, तो यूएस में अब लोग एक तरीके से सेटल डाउन हो गए वहाँ पे, और आपको यकीन होगा अगस्त पाँच से फ्राइडे तक साढ़े तीन ट्रिलियन डॉलर मार्केट कैप बढ़ गया एस एंड पी का।
हाँ।
पूरी मतलब जो इतनी बुरी गिरावट हुई थी उसमें ज़्यादातर रिकवर हो गई है और बहुत सारे टेक्निकल लेवल्स को ब्रीच किया उसने। तो बहुत ही ज़ोरदार तरीके से खरीदारी पूरे यूएस मार्केट में चल रही, छोटे बड़े सब तरह के स्टॉक्स में। अब लोग बस वही जैक्सन होल की सिंपोजियम में सुनना चाहते हैं कि पॉवेल साहब कंफर्मेशन दे दें एक कि हाँ रेट कट आ रहा है और इतना हो सकता है। अभी लोग इस डेट पर ज़्यादा इशू नहीं है, अभी कितना होगा इस पर ज़्यादा बहस चल रही है। तो वो एक कंफर्मेशन चाहिए। दूसरा जो डेटा भी आया है लास्ट वीक और उसमें एक शुक्रवार को एक डेटा आया था कंज्यूमर सेंटीमेंट वाला, वो भी काफ़ी अच्छा निकल के आया है। तो अभी तो माहौल बहुत बढ़िया चल रहा है मार्केट का। जियो पोलिटिकल कोई टेंशन अभी तक है नहीं, क्रूड भी नरम है, अस्सी के नीचे बना हुआ है। तो इसको कहते हैं ना कि पूरा पूरा सेटअप आपका, पूरी कायनात मार्केट में तेज़ी के लिए इस वक्त इशारे कर रही है। तो अगर आप ग्लोबल देखना चाहते हैं तो मेरे ख्याल में बहुत ही बढ़िया सेटअप है। इंडिया के लिए भी क्रूड नीचे आ गया तो और अच्छी बात है। तो तेज़ी का माहौल है, बिल्कुल फ्राइडे शुक्रवार को सुबह जैसा माहौल आज भी है।
अरे वाह, फ्राइडे तो हमने कमाल कर दिया था। उस बढ़िया माहौल पे हमने चौके छक्के जड़ दिए थे। चौबीस पाँच सौ के ऊपर का बढ़िया वीकली क्लोज, 400 पॉइंट का उछाल, शुरुआत लड़खड़ाने के बाद एक तरफा मूव था। वो सैंडविच सेशन था जिसने कमाल कर दिया था। ये चर्चा हुई भी थी फ्राइडे की सुबह कि बहुत बढ़िया सेटअप है, आज टेक्सचर का असली टेस्ट है, आज बाजार को रिस्पॉन्ड करना चाहिए, क्योंकि पूरा हफ्ता लड़खड़ाई रहते हैं हम लोग। फ्राइडे के सेशन ने सारे समीकरण सुधार दिए। लेकिन इस फ्राइडे के सेशन के इंटरनल्स कैसे हैं, डेटा पॉइंट्स क्या कह रहे हैं, इस समय का सेटअप कैसा है, कैसा लग रहा है इंटरनल्स, फ्राइडे को हुआ क्या?
देखिए सेटअप में बस एक हल्की सी दिक्कत यह है कि हर इंस्ट्रूमेंट में बाइंग है।
हाँ।
मतलब नॉर्मली जब भी वो होता है तो मुझे सारा ग्रीन ना थोड़ा सा कम अच्छा लगता है। नॉर्मली थोड़ा सा रेड हो जाए तो अच्छा रहता है स्क्रीन, लेकिन खैर कोई नहीं, रेड भी काफ़ी देखा है हमने। 2600 करोड़ के करीब डीआईएस ने बाइंग करी और 770 करोड़ के करीब एफआईएस ने बाइंग करी। बार आएंगे आपकी स्क्रीन पर और वो बार भी आपको ये दिखाएंगे कि डीआईएस की तरफ से लगातार बाइंग हो रही है, लेकिन जो एफआईएस के रेड बार्स थे वो फाइनली एक ग्रीन में कन्वर्ट हुआ है। इंडेक्स फ्यूचर्स में एफआईएस ने बाइंग की है, करीब 2300 करोड़ की इंडेक्स फ्यूचर में बाइंग है और करीब करीब 8500 करोड़ की स्टॉक फ्यूचर्स में बाइंग है। तो ये मार्केट जो है ना, हमारी मार्केट बहुत अजीब है आशीष।
हम्म।
हमारी मार्केट ना ओवरबॉट से ओवरसोल्ड या ओवरसोल्ड से ओवरबॉट बहुत जल्दी हो जाती है।
हम्म।
दो दिन लगते हैं मार्केट को ओवरबॉट से ओवरसोल्ड होने में या ओवरसोल्ड से ओवरबॉट होने में। अभी हम ओवरबॉट नहीं है, मैं ये नहीं कहूँगा कि हम ओवरबॉट हैं, लेकिन अब हम ओवरसोल्ड नहीं रहे, एटलीस्ट इतना तो हम कह सकते हैं।
हम्म।
इंडेक्स फ्यूचर्स में bank nifty में भी बाइंग हुई है हज़ार करोड़ की और करीब करीब तेरह सौ करोड़ की निफ्टी फ्यूचर में बाइंग हुई है। तो मैं कह रहा हूँ हर इंस्ट्रूमेंट में बाइंग है। ये कई बार दिक्कत का मामला बन जाता है, लेकिन हमें एक चीज़ समझनी होगी, बैकग्राउंड क्या है सेटअप का? बैकग्राउंड ये है कि मार्केट डरा हुआ था और बैकग्राउंड ये है कि लोगों को लग रहा था कि मार्केट करेक्शन दिखाएगा। मेरा व्यू वो नहीं था, मेरा व्यू हमेशा ये रहा है कि हम ऑल टाइम हाइट करेंगे, लेकिन फिर भी कंसेंसस व्यू ये था कि मार्केट शायद थोड़ा सा करेक्शन करेगा। अब आप इंडेक्स फ्यूचर्स का ट्रेंड देखिए, चार दिन से सेलिंग हो रही थी एफआईएस की, बाइंग आई सीधा और तेईस सौ करोड़ की बाइंग आई। और अगर आप लॉन्ग शॉर्ट देखें तो ये थोड़ा सा मुझे लग रहा है कि लॉन्ग शॉर्ट वाला आंकड़ा शायद थोड़ा सा गलत बना है। आ, हाँ ये थोड़ा सा ये गलत बना है, इसको हटा दीजिए ज़रा, आई थिंक ये उल्टा हो गया है। आ, उस पर आ जाइए आप, टेबल पे आ जाइए। टेबल में 47 परसेंट लॉन्ग से हम बढ़कर 50 परसेंट लॉन्ग पर आ गए हैं बेसिकली। जो 47 था वो 50 आ गया, माइनस थर्टी थाउजेंड जो था वो प्लस अट्ठारह हज़ार हो गया बेसिकली, अट्ठारह हज़ार पाँच सौ बाईस हो गया ये। तो ये अट्ठारह हज़ार पाँच सौ बाईस है, ये एक्चुअली वो नंबर था। अब इंडेक्स ऑप्शंस के अगर आप आंकड़े देखें तो उसमें कुछ ज़्यादा चेंजेस हैं नहीं, तो उसमें मैं ज़्यादा टाइम स्पेंड नहीं करूँगा, आपके आंकड़े आपकी स्क्रीन पर आ गए। इंडिया विक्स गिरा सात परसेंट करीब फ्राइडे को, और अब इंडिया विक्स आ गया 14.4 पर, ऑलमोस्ट हमारे बैक टू जो हमारा एक नॉर्मल टेरिटरी रही है इंडिया विक्स उसमें आ गया है। बारह के आसपास होता है हमारा इंडिया विक्स, अब चौदह के करीब आ गया है। और पुट कॉल रेशियो जो है वो 1.31 पर आ गया। अगेन पुट कॉल रेशियो अब थोड़ा एलिवेटेड है, बहुत ज़्यादा एलिवेटेड नहीं है, 1.5 के करीब जा सकता है पुट कॉल रेशियो, अभी हम 1.31 पर हैं। और बैन की भी जहाँ तक बात है, हालांकि 17 स्टॉक बैन में है, लेकिन फ्राइडे को हमने 19 झेल लिए थे, तो दो स्टॉक बाहर हो गए बैन से, ए बी कैपिटल और बिरला सॉफ्ट। तो ये दो स्टॉक्स पर मेरी खास नज़र रहेगी आज। इनमें से एक को तो मैं स्पॉटलाइट के लिए भी चुनने वाला हूँ, बट ये दोनों स्टॉक्स बैन से बाहर हुए हैं और बाकी ऑलरेडी जो बैन में लिस्ट है वो आपकी स्क्रीन पर आ जाएगी। तो सेटअप मैं ये कहूँगा कि न्यूट्रल से स्लाइटली ओवरबॉट, लेकिन हाँ ओवरसोल्ड नहीं रहे। लेकिन कॉन्टेक्स्ट देखिए मार्केट का, क्योंकि मार्केट डरा हुआ था उस हिसाब से ऐसा सेटअप नहीं है कि आप एकदम कहें कि नहीं बस अब मार्केट गिरने वाला है ऐसा कुछ है, तो बने रहें, कोई दिक्कत नहीं है।
ओके, सेटअप में कोई दिक्कत नहीं है, कोई ज्यादा इशू नहीं है, बस ये है कि सब तरफ बाइंग बाइंग बाइंग, वो ज्यादातर थोड़ा सा खतरे घंटी ना हो जाए ये डर रहता है, लेकिन ऐसा कुछ दिक्कत दिखती नहीं है। बढ़िया हैंडओवर है, बढ़िया सेटअप है। हैंडओवर मतलब ग्लोब के संकेत है, सेटअप बढ़िया है। ऐसे में निफ्टी स्क्रीन पर आपके है ही है, अब अप्रोच जान लिया जाए। वैसे फ्राइडे को बात हो रही थी सुबह कि चार सौ पिछहत्तर निकलेगा तो और तगड़े अपमूव्स की तैयारी होगी। कमाई के अड्डे में ये बात हुई थी कि लग रहा है स्क्रीन को देखकर कि वो करेक्शन का फेज खत्म होने के क्लियर कट संकेत है। ये कमाई करना मतलब दो बजे के शो में चर्चा हुई थी, मेरे ख्याल से ज्यादा तीन बीस पे भी ये चर्चा हुई थी कि बहुत बढ़िया है, आप तो चाहें तो कैरी करें। जो कैरी कर रहे होंगे उस दिन के भी ट्रेड्स वो भी आज सुबह रिजॉइस करेंगे। सत्तर पिछहत्तर पॉइंट तो गिफ्ट निफ्टी ऊपर खुलने की बात कर रहा है। ऐसे में अब करना क्या है? सेटअप को देखते हुए जो आपने बताया डिटेल्स, कितने और गेन्स ईक आउट हो सकते हैं इस मार्केट से? शुरुआत में आपने कहा था कि हो सकता है इंट्राडे में ठंडा पड़ने के लाइकलीहुड हो सकता है एक समय पे, तो हम कौन से लेवल्स वॉच आउट करें और आज का अप्रोच क्या रखें, और जो अपने साथ फ्राइडे से एंजॉय कर रहे हैं उनके लिए क्या?
बिल्कुल, तो दोनों सवाल का जवाब दे देता हूँ।
देखो पहले तो निफ्टी ने सारे मूविंग एवरेजेस रिक्लेम किए। ये एक और रीज़न है कि आप थोड़ा सा मार्केट पर अब आप बुलिश रह सकते हैं, क्योंकि अब आपके पास एक वेल डिफाइंड स्टॉप लॉस है और वो भी एक अच्छे लेवल का वेल डिफाइंड स्टॉप लॉस है। लॉन्ग रहे और क्लोजिंग बेसिस पर आप अपने स्टॉप लॉस को बढ़ाकर आप ले आएँ चौबीस हज़ार चार सौ पर ट्वेंटी डे में, ज़्यादा दूर नहीं है, यहाँ से 140 पॉइंट दूर है क्लोजिंग बेसिस पर। इंट्राडे में भले ही तोड़ दे, कोई दिक्कत नहीं है, क्लोजिंग इसके नीचे नहीं होनी चाहिए, क्योंकि वरना फिर रिस्क होता है कि एक फेक ट्वेंटी डे का जो वो क्रॉस हुआ वो वो नहीं होना चाहिए। रजिस्टर तो ये तो आपके उस सवाल का जवाब होगा जो अपने साथ लॉन्ग कैरी कर रहे हैं उनको तो कोई दिक्कत नहीं। फ्राइडे को भी एक व्यू ये लिया था कि लॉन्ग कैरी करिए। अब रजिस्टेंस कहाँ पर है? पहली रेजिस्टेंस मिलेगी आपको चौबीस सात सौ से चौबीस सात सौ पचास पर ऑप्शन के हिसाब से, और चार्ट के हिसाब से बड़ी रेजिस्टेंस चौबीस आठ सौ से चौबीस आठ सौ पचास। मेरा व्यू ये है, मेरा बेस केस ये है कि जैक्सन होल की एक्सपेक्टेशन से पहले ग्लोबल मार्केट में रैली होगी, प्लस क्योंकि क्रूड ऊपर है और प्लस क्योंकि हम अपने हाई से ऑलरेडी स्लिप हो चुके थे, ये वाले लेवल्स आपको इस हफ्ते में दिखाई दे देंगे मार्केट पर चौबीस आठ सौ से चौबीस आठ सौ पचास के करीब। और चौबीस आठ सौ पचास अगर क्रॉस हुआ तो जो ऑल टाइम हाई है आपका पच्चीस हज़ार, वो मैं अगले हफ्ते के लिए लेकर चल रहा हूँ क्योंकि अगला हफ्ता एक्सपायरी वीक है, तो मेरा ये मानना है कि वो मार्केट थोड़ा सा उसमें टाइम देगा और अगले हफ्ते उसको आप ऑल टाइम हाई को निकालेगा। सपोर्ट कहाँ पर है? पहला सपोर्ट आपको मिलेगा चौबीस चार सौ से चौबीस चार सौ पचास, जो आपका ट्वेंटी डे में है और जहाँ पर ऑप्शन राइटर भी बैठा है। ये सब बहुत स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है आशीष, ये नहीं टूटना चाहिए। अब अगर टूट गया, वैसे मेरा बेस केस नहीं है, अगर टूट गया तो बड़ा सपोर्ट मिलेगा आपको चौबीस दो सौ से चौबीस दो सौ पचास, जो कि फ्राइडे का लो था आपका। और फ्राइडे का लो आपकी पत्थर की लकीर बन चुकी है। मेरा तो ये मानना है कि ये फ्राइडे का लो काफ़ी टाइम तक लो रहने वाला है, अनलेस कोई बहुत ही ख़राब खबर आके आपको हिट कर दे, तब जब तक ये ना हो। बाय जोन कहाँ पर है? चौबीस चार सौ पचास से चौबीस पाँच सौ पचास। अब आप कहेंगे कि यहाँ तो खुलने के इंडिकेशन नहीं है, पचहत्तर पॉइंट ऊपर खुल रहा है। देखिए एक 400 पॉइंट की रैली के बाद अगर और पचहत्तर सौ पॉइंट का गैप अप हो तो वहाँ पर आप बाय नहीं कर सकते। अगर आपको करना भी है वहाँ पर बाय तो थोड़ा सा करिए और उसके बाद वेट करिए कि अगर आपको ये जोन मिल जाए चौबीस चार सौ पचास से चौबीस पाँच सौ पचास का, और अगर किसी कारण से चौबीस तीन सौ पचास से चौबीस चार सौ पचास मिल जाए तो वो तो बिल्कुल ब्लाइंडली ऐड करने का जोन होगा। नई पोजीशन आप कोई भी ले रहे हैं तो एक स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस रखें चौबीस दो सौ का। वो मैं इसलिए ले रहा हूँ आशीष क्योंकि मैं नहीं चाहता कि लोगों का स्टॉप लॉस लग जाए, वरना मेरा तो बेस केस ये है कि अब चौबीस चार सौ ही नहीं टूटेगा आपका, जो ट्वेंटी डे में है वही अब आपका आपने रिक्लेम किया है, वही बना रहेगा।
ओके, ये है निफ्टी का आज मंडे का हमारा अप्रोच। निफ्टी बैंक बढ़िया रहा, डेढ़ परसेंट के आसपास का उछाल, खड़े हो गए लेकिन आके पचास पांच सौ के जोन्स पे। आ, क्या अप्रोच रखें इस पॉकेट को लेकर? आज बैंकेक्स की वीकली कॉन्ट्रैक्ट्स की एक्सपायरी भी खड़ी है।
हाँ, बैंकेक्स की वीकली एक्सपायरी है और उसके बाद कल फिन निफ्टी की और परसों <laughs> तो वो तो खैर होता रहेगा।
हाँ। हाँ।
लेकिन देखिए bank nifty का आप चार्ट देखिए, फ्राइडे का चार्ट एक होता है ना सूदिंग टू द आई, आंखों को अच्छा लगने वाला चार्ट है। गैप अप खुले, कोलैप्स हुए, लोअर लेवल से रिकवरी की, जैसी ओपन हाई निकाला 300 पॉइंट और ऐड कर दिया bank nifty ने।
बहुत ही शानदार चार्ट, हंड्रेड डेमा पर हमने डबल बॉटम बनाया। हमने ये बात भी की थी कि मार्केट ने अगस्त सिक्स के पैनिक क्लोज को रिविजिट किया लेकिन डिफेंड किया। और एक चीज़ मैं कहूँ, अब तो मैं एक ये भी मान के चल रहा हूँ कि हो सकता है यहाँ से bank nifty आउट परफॉर्म करे कुछ टाइम के लिए, क्योंकि शॉर्ट्स bank nifty में ज़्यादा थे। तो शॉर्ट कवरिंग जब भी होती है तो जो इंडेक्स में सबसे ज़्यादा शॉर्ट होते हैं वो सबसे ज़्यादा चलता है। आईटी काफ़ी हद तक चल चुका है, हो सकता है कुछ टाइम के लिए पैसा निकल के आईटी से बैंक्स में भी आ जाए, ये भी पॉसिबिलिटी है। और बैंक्स में एटलीस्ट और कुछ नहीं तो वैल्यूएशन कंफर्ट है। लेकिन bank nifty में अभी एक टेस्ट बाकी है, वो है ट्वेंटी डेमा का टेस्ट। पचास हज़ार नौ सौ पचास पर है वो लेवल। निफ्टी ने क्रॉस कर लिया है, bank nifty ने अब तक क्रॉस नहीं किया है। आज bank nifty का टेस्ट होगा। परसों निफ्टी ने, फ्राइडे को निफ्टी ने वो टेस्ट सक्सेसफुली पास किया। आज देखते हैं bank nifty उस टेस्ट को सक्सेसफुली पास कर पाता है या नहीं कर पाता है। पचास नौ सौ से इक्यावन हज़ार। अच्छा, वहाँ पे सिर्फ ट्वेंटी नहीं फिफ्टी डेमा भी है, तो दोनों हैं। तो पहला रेजिस्टेंस वही हो गया आपका fifty thousand nine hundred to fifty one thousand, और उसके बाद बड़ी रेजिस्टेंस मिलेगी आपको fifty one one fifty to fifty one five hundred, जो मेरा मानना है कि आपको शायद एक्सपायरी वाले वीक में देखने को मिले ऑप्शंस के हिसाब से ये जोन है। सपोर्ट कहाँ पर है? पहले फिफ्टी थाउजेंड फाइव हंड्रेड पर ten day exponential moving average, और उसके बाद आपके फ्राइडे के लोज और ऑप्शंस के हिसाब से पचास हज़ार से पचास दो सौ के करीब। फ्राइडे के लोज कैसे ज़्यादा नीचे थे, लेकिन मैं वो जो रिलेटिवली स्टेबल लोज थे मैं उनकी बात कर रहा हूँ। बाय जोन कहाँ पर है? 5400 टू 5600 एक बाय जोन है। अच्छा, ये पचास पाँच सौ सोलह जो आपको दिख रहा है ना, ये एडजस्टमेंट की वजह से जो एक्चुअल प्रोविजनल क्लोजिंग थी bank nifty की वो पचास छः सौ के ऊपर हुई थी। तो इसके लिए पचास चार सौ से पचास छः सौ बाय जोन है और ऐड करने का जोन है पचास दो सौ से पचास चार सौ का। एक बहुत टाइट स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस लगाते हैं सिस्टम में पचास हज़ार का, तो वो एकदम ठीक रहेगा। अच्छा, अब बहुत लोग पूछेंगे कि मैंने आज ना निफ्टी में ना bank nifty में सेल ट्रेड नहीं बोला। उसका कारण ये है, उसका कारण ये है कि मुझे लग रहा है कि मार्केट का टेक्सचर बदल रहा है और बदल चुका है, वापस बाय ऑन डिप्स हो चुका है। तो इसके लिए हाँ, अगर स्क्रीन आपको बताएगी कि नहीं सेल ऑन रैली भी प्ले आउट हो रहा है तो आप उसको ऑब्जर्व करिए, लेकिन बेस केस ये रखिए, अपना माइंड में ये बना के चलिए कि बाय ऑन डिप्स की मार्केट है।
बाय ऑन डिप्स की मार्केट है, मौके ढूँढने, शायद करेक्शन का फेज कंप्लीट है, शायद और नॉर्थवर्ड जर्नी ये मार्केट्स दिखाता हुआ नजर आए। और बढ़िया तरीके से अपन ने डिप्स में खरीदारी करने की थी, वो डिप एंड सिप वो ब्यूटीफुली वर्क करता हुआ, और हमेशा ऑप्टिमिज्म था कि अगस्त के महीने में ही आप बहुत बढ़िया उछाल भारतीय बाजार में लौटते हुए देखेंगे, और अब दिखना शुरू हो गया है। खैर, ये हो गया निफ्टी निफ्टी बैंक का आज मंडे का अप्रोच। CNBC Awaaz के मॉर्निंग पैनल को भी दिखाते रहिए, वही सब जुड़ चुके होंगे, सबसे थोड़ी देर में बातचीत की शुरुआत करेंगे। अरे वाह, रचना जी तो फुल रक्षाबंधन मोड में आती हुई।